हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में योद्धा सीरीज की अगली कॉमिक्स बलवान का पहला भाग। अंतरिक्ष के लिए उड़ा ये रॉकेट तकनीकी खराबी आ जाने के कारण राजनगर के राजनगर के लिए बहुत बड़ा खतरा बन गया था। राजनगर पर गिरकर इसने आधे से ज्यादा शहरों को अपनी चपेट में लेकर तबाह कर देना था। लेकिन मुझे खुशी है कि हमारे वैज्ञानिकों के अथक प्रयास से वह खतरा टल गया। शक्तिशाली चुंबकीय तरंगों द्वारा वे उसे समुद्र की तरफ ढकेलने में सफल हो गए। वो देखो, तेजी से नीचे गिरता समुद्र की गहराइयों में समा गया वह तबाही का दूत। बचा। अब हमारे और शहरवासियों के बेचैन और घबराए दिलों को शांति मिली, लेकिन कोई नहीं जानता था कि यह तूफान के आने से पहले की शांति थी। आने वाले दिनों में राजनगर में एक जबरदस्त तूफान आने वाला था, जिसकी शुरुआत राजनगर के समुद्र से हो रही थी। राजनगर पुलिस, जिसके सिपाही शहर में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए हर समय कार्य करते रहते हैं, दिन में भी और रात में भी। ऐसी अंधेरी रात में जब कोई सड़क पर चहलकदमी करता मिल जाए तो कानून के रक्षकों का चौंक जाना लाजमी ही है। इतनी रात गए सड़क पर मिलने वाले अक्सर चोरों चक्के ही होते हैं। अभी धरता हूं उसे। एक ने आगे बढ़कर थाम ही लिया उसका कॉलर। ए, कौन है तू? जरा पलट पलट तो सही। शेर सा दहाड़ता सिपाही उसके पलटने के साथ ही बकरी सा मिमिया उठा। सिपाही की वह मिमियाहट किसी शब्द में बदल पाती उससे पहले ही उसकी आत्मा परमात्मा के पास पहुंच गई। अब तक भयभीत खड़ा दूसरा सिपाही मानो नींद से जागा। उसने अपनी राइफल तान दी। मैं तुम्हें मार डालूंगा। राइफल के ट्रिगर पर उंगली का दबाव बढ़ता चला गया, लेकिन गोली नहीं चल पाई क्योंकि रूप सिंह, मैं तो समझा था तू मर गया, लेकिन तू तो जिंदा है। धड़ाक। हाँ जिंदा है, ये तो मैं मौत देने के लिए मार डालो इसे। कांचालिस से आगे बढ़ा वह तो दूसरे सिपाही की घिग्गी बन गई। रुक जाओ रूप सिंह, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। मेरी आवाज का तो इस पर कोई असर नहीं पड़ रहा, अब ये मुझे मार डालेगा। लेकिन शायद मौत उस सिपाही की किस्मत में नहीं लिखी थी, तभी तो भाग आ पहुंचा था योद्धा। लगता है आपका मस्तिष्क हाँ आपके वश में नहीं है, तभी आप अपने ही मित्र की हत्या करने की ठान चुके हैं। इसलिए आपका मस्तिष्क दुरुस्त करना होगा। चिकित्सालय में उपचार के लिए पड़ी स्नेहा जी से विदा लेकर हम अपने निवास स्थान पर वापस लौट रहे थे कि हमारी नजर इन पर पड़ गई। दूसरे पल योद्धा को आश्चर्यचकित रह जाना पड़ा। ओह, हमारे इतने तेज प्रहार के को सहने के बाद भी श्रीमान फिर हमारे सामने आ खड़े हुए। इसका तात्पर्य इन्हें हमारे वार से पीड़ा का कतई एहसास नहीं हुआ। खैर, एक बार फिर हम इन पर प्रहार। आश्चर्य है, इस बार भी इनके मुख से उफ तक ना निकली। ठाक, क्या मामला है? मैं बताऊं। उस नई आवाज को सुनकर वो तेज़ी से पलटा, जो तेज़ी से पलटा योद्धा तो हतप्रभ रह गया। आप आप कौन है? अशंखा नाम है मेरा। ये मनुष्य मेरी शक्ति से मरा था, फिर उसके बेजान शरीर में मैंने ही जान डाली थी। इस तरह आश्चर्य, घोर आश्चर्य। उन्होंने पत्थर की निर्जीव प्रतिमा को अपनी शक्ति से जीवित कर डाला। और अब वह जीवित हुई प्रतिमा हमारी तरफ़ बढ़ रही है। है? उफ! तुमसे पहले मिले दोनों मनुष्यों को मौत देकर मैंने सोच लिया था कि पृथ्वी मात्र उन जैसे भुनगों से ही भरी है जिन्हें, लेकिन तूने एकाएक बीच में आकर अपनी शक्ति का परिचय देकर यह दिखा दिया कि पृथ्वी पर तेरे जैसे बलशाली भी मौजूद हैं। अब तेरी शक्ति खींचकर तुझे मौत दूँगा मैं, और तेरी सारी शारीरिक शक्ति का मैं मालिक बन जाऊँगा। अब सिंह सदारता योद्धा संभला। आपकी शक्ति से जीवित हुई यह मूर्ति हमें समाप्त कर डालेगी, ऐसा सोचकर आप बहुत बड़े भ्रम में हैं श्रीमान, क्योंकि खचाक जिसकी भुजाओं में हर शत्रु से निपटने की शक्ति और हाथ में ढकमान गानो, वे हर भ्रम को तोड़ डालते हैं। ठीक इस तरह भाग उस पत्थर के योद्धा के चूर चूर होने के साथ ही आशंका को लगा एक तेज झटका। उफ, जब भी मेरी शक्ति नष्ट होती है, मेरे साथ ऐसा ही होता है। लेकिन मुझे इससे घबराना नहीं, क्योंकि मुझे हर हाल में उसे खत्म करना है। और उसके लिए मुझे अब अपनी शक्ति का प्रयोग करना है उस बड़े वाहन पर। तुरंत ही उछलकर खड़े हुए आशंका की आँखों से निकली वे किरणें पास ही खड़े अर्थ मूवर पर जा पड़ी। घर इसी के साथ अर्थ मूवर के इंजन की घरघराहट वातावरण में गूंज उठी। अब, ओह, ये वाहन तेरी मृत्यु का कारण अवश्य बनेगा बलशाली। पलक झपकते ही अर्थ मूवर योद्धा तक जा पहुँचा। उफ, हमें इसे रोकना होगा। इसे रोकने के लिए हमारे दोनों हाथ खाली होने आवश्यक है। इसलिए हमें कुछ पलों के लिए अपना ढकमान गन अपने हाथ से छोड़ना होगा। ढकमान गन अपने हाथ से निकल जाने दिया योद्धा ने। और फिर उसने अपनी सारी शक्ति लगा दी उस अर्थ मूवर को पीछे ढकेलने में। लेकिन हा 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 हा, तेरी शारीरिक शक्ति मेरी शक्तियों पर पार नहीं पा सकती। तू हर हाल में मेरी शक्तियों का शिकार होकर मरेगा और तेरे मरते ही तेरे शरीर की सारी शक्ति मेरे शरीर में प्रवेश कर जाएगी। दूसरों की शक्ति धारण करने का यही शौक तो मुझे यहाँ पृथ्वी पर खींच लाया है। आशंका की इन बातों ने योद्धा की क्रोध की आग में मानो घी का काम किया। हमें अपना जीवन और अपनी शक्ति बचानी है तो हमें आशंका की शक्तियों के इस प्रहार को विफल करना होगा और ऐसा हम कर सकते हैं अपनी इच्छा और शारीरिक शक्ति के कतरे कतरे को इकट्ठा करके। अर्थ मूवर के पलटने के साथ ही आशंका भी लहरा कर गिरा। अब दुष्ट आशंका संभल कर फिर अपनी शक्ति का प्रहार हम पर करे, उससे पहले ही हमें उसे अपना शिकार बनाना है।
अपना अगला वार करने के साथ ही योद्धा की आँखें हैरानी से फटती चली गईं, क्योंकि ओ ये क्या छपाक! ऐसे फटा था आशंका का शरीर मानो पानी से भरा आदम का गुब्बारा फोड़ दिया गया हो। फिर पानी में बदला आशंका का शरीर गटर में समाता चला गया। अभी तो मैं तुझसे, तुमसे बचकर भागना पड़ रहा योद्धा, लेकिन मैं शीघ्र ही वापस लौटूँगा उस शक्ति के साथ जो तुझ जैसे बलशाली को पल भर में ही परास्त कर देगी। इस दृश्य को देखते रहने के सिवा योद्धा कर ही क्या सकता था। अद्भुत चमत्कारी शक्तियों का वह स्वामी आशंका अपने आप को पानी में बदलकर भाग निकलने में सफल हो गया, परंतु क्या वह अपनी धमकी पूरी करने के लिए वापस लौटेगा? काफी सोच विचार का योद्धा ने लिया वह निर्णय। आशंका अवश्य वापस लौटेगा। उससे टकराने के लिए यह खोजना अत्यधिक आवश्यक है कि वह यहाँ कहाँ से आया और उसका उद्देश्य क्या है, और हम जानते हैं कि ये उत्तर हमें कौन दे सकता है। इधर गटर में पानी से अपना वास्तविक रूप प्राप्त करके उठ खड़ा हुआ वह आशंका, जिसके चेहरे पर क्रोध का भूकंप नजर आ रहा था। अत्यधिक बलवान योद्धा को समाप्त करके मुझे उसकी बलशाली शक्ति हासिल करनी है, और ऐसा करने के लिए मुझे ढूंढना है किसी ऐसे पृथ्वीवासी को जिसे अपनी शक्ति देकर मैं ऐसा बलशाली बना दूं, ऐसा शक्तिशाली बना दूं कि वह योद्धा को तड़पा तड़पा कर मार डाले। इसके लिए मुझे यहां से बाहर निकलना होगा। Rajnagar indoor stadium. Gogan buck up Gogan, जिसमें हो रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के फाइटर गोगन और ब्लैकी के बीच जोरदार मुकाबला। ब्लैकी ब्लैकी गोगन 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 के उस जोरदार वार से था खून उगलता ब्लैकी जो गिरा तो गोगन ने उसे फिर उठने का मौका नहीं दिया। हे गोगन इज ग्रेट. दर्शकों में खुशी की लहर और आशंका की आंख में शैतानी चमक दौड़ गई। गोगन नाम का ये पृथ्वीवासी मेरे काम का है, इसे अपनी शक्ति से योद्धा की मौत बनाऊंगा मैं। इधर अपने ऊपर मंडराते खतरे से बेखबर योद्धा, हमारी पुकार पर हिमालय से यहाँ पधारने का धन्यवाद मित्र। योद्धा जैसा मित्र बुलाए, योद्धा जैसा मित्र बुलाए और तपराज नहीं आए, ये तो हो ही नहीं सकता। बुलाने का कारण बताओ मित्र। योद्धा तपराज को कारण बताने लगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं योद्धा सीरीज की कॉमिक बलवान के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।